नमस्कार दोस्तों, हमारे अपने YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको छत्तीसगढ़ में जो 82 परसेंट आरक्षण हुआ था, जिसमें Obc का आरक्षण था और दोस्तों साथ ही साथ ईडब्ल्यूएस का था और भी एससी का आरक्षण जो है एक परसेंट बढ़ाया गया था, उस पर जो है बिलासपुर highcourt ने एक बहुत ही बड़ा फैसला दिया है, उसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों मैं आपको बता दूं, छत्तीसगढ़ में देखिए जो है Obc का रिजर्वेशन चौदह परसेंट से बढ़ाकर सत्ताईस किया गया था, एससी का बारह से बढ़ाकर तेरह किया गया था और एसटी का थर्टी टू पहले से था। यानी कि दोस्तों पहले से जो है फिफ्टी एट परसेंट जो है रिजर्वेशन था छत्तीसगढ़ में, उसके बाद में दस परसेंट जो है ईडब्ल्यूएस के लिए आया। तो इस प्रकार से जो है छत्तीसगढ़ में जो रिजर्वेशन हो गया दोस्तों वो बयासी परसेंट हो गया था। इसी को लेकर खास करके Obc आरक्षण को लेकर छत्तीसगढ़ highcourt में जो है याचिकाएं दाखिल की गई थी। और तो, तो फ्रेंड इस पर जो है छत्तीसगढ़ highcourt ने कल एक बहुत ही बड़ा फैसला सुनाया है। फैसला ये सुनाया है कि जो 82 परसेंट आरक्षण है उसकी याचिका पर जो है, जो है सुनवाई करने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि ये जो है छत्तीसगढ़ विधानसभा में पारित ही नहीं हुआ है, तो ये कानून का रूप नहीं ले पाया है 82 परसेंट आरक्षण। लेकिन दोस्तों highcourt ने कहा है कि लेकिन 2012 में जो बानवे पर, अट्ठाईस परसेंट आरक्षण पर इसके विरोध में जो याचिका दाखिल की गई थी उन पर सुनवाई जारी रहेगी। यानी कि दोस्तों अब 82 परसेंट पर नहीं, अब 58 परसेंट आरक्षण पर जो है इसके विरोध में भी जो है याचिका दाखिल की गई 2012 में, तो इस पर सुनवाई होगी। यानी और इसमें जो है दोस्तों इंदिरा साहनी जो मामला है जिसमें 50 परसेंट से अधिक आरक्षण की मनाही की गई है, उसके आधार पर जो है सुनवाई होने की उसके मतलब इसका जो है रेफरेंस जितने भी याचिका करता है इसका रेफरेंस देते हैं। तो फ्रेंड छत्तीसगढ़ में अभी हाल फिलहाल 58 परसेंट आरक्षण ही लागू रहेगा हर वैकेंसी में। लेकिन दोस्तों कुछ समय बाद जो है अभी 2012 की याचिका पर भी सुनवाई होगी, जिसमें 58 से घटाकर।